इतिहास के बन्नों में हर दिन किसी ना किसी खास घटना से जुड़ा होता है ऐसे में 4 जून के दिन भी कई बड़ी घटनाओं ने देश और दुनिया पर अपनी छाप छोड़ी 4 जून 1989 को चीन की राजधानी बीजिंग में सेना ने शांती पूरवक प्रदसन कर रहे नियत्य नागरिकों पर बंदूकों और टैंकों से कारवाई की जिसमें बड़ी संख्या में लोग हतात हो गए थी इसके अलावा 4 जून 2001 में नेपाल में ग्यानेंदर बीर विक्रम शाह ने राजगदी समाली थी महराजा ग्यानेंदर दुनिया के अंतिम हिंदू समराठ थे देश-दुनिया के द्यास में 4 जून की तारीक पर दर्ज प्रमु गठनाओं का सिलसिले बार ब्योरा इस प्रकार है आज के दिन 1929 में अमेरिकी खोच करता और उध्योगपती जॉर्ज इस्टमें ने पहली रंगीन फिल्म का नमोना परिस किया था भारती हिंदी फिल्मों की पृसिदद अबनेतरी बीना राय का जन्म आजी के दिन 1931 में हुआ था आजी के दिन 24 में दुतिय विश्यूद के दौरां जर्मनी की सेना ने फ्रांस की राजधानी पेरिस में प्रवेज किया था 1944 में आजी के दिन अमेरिकन आर्मी ने दुतिय विश्यूद के दौरान रोम में प्रवेश किया था हिंदी और मराटी फिल्मों के प्रसिद्ध बनेता असोक सर्राफ का जन्म आजी के दिन 1947 में हुआ था राश्टिय कांग्रिस के वरिश्ट नेताओं में से एक अनिल सास्त्री का जन्म आजी के दिन 1948 में हुआ था रिलाइंस सम्हू के अध्यक्ष और प्रसिद्ध ध्योगपती अनिल अम्बानी का जन्म आजी के दिन 1969 में हुआ था आयुरबेदिक आउसधियों के प्रचार प्रसार के लिए प्रिसिद्ध अचंत लक्षमीपती का निधन आजी के दिन 1962 में हुआ था आजी के दिन 1964 में माल दिव ने अपने सम्हिधान का निर्माल किया था अमेरिका की प्रसिद्ध बनेत्री एंजेलिना जोली का जन्म आजी के दिन 1975 में हुआ था आजी के दिन 1989 में चीन की राजधानी बीजिंग में थेन आन्मन चोक पर शांती पूर प्रदसन कर रहे नागरिकों पर शैन कारवाई की गई थी 1991 में आजी के दिन दुतियविस यूद के बाद अलवानिया में पहली गहर सामबादी सरकार बनी थी 2001 में आजी के दिन नेपाल में ग्यानेंद्र बीर विक्रम शाह ने अपने भाई और बेटे के निधन के बाद सत्ता समवाली थी आजी के दिन 2003 में डोमिनिक गणराज की 18 बरसी सुंदरी एमिलिया बेगा मिस उनिवर्स चुनी गई थी 2005 में आजी के दिन लाल कृष्ण अडवाडी ने कराची में मुहम्मद जिन्ना को धर्म निरपेक्ष व्यक्ति बताया था आजी के दिन 2006 में योगोसलाविया के पूर्व गरनाज मोंटे नेग्रो ने स्वतंत्रता की गोष्णा की थी 2008 में आजी के दिन हरियाना सरकार ने पारवारीक पेंशन का लाव 25 बरसे कम उम्र की लड़कियों को भी देने की गोष्णा की थी आजी के दिन 2008 में नेगोक की सीनेटर हिलेरी कुलिंटन को पचारते हुए बराक उबाबा ने अमेरिकी राष्टपती पद के लिए डेमोक्रेटिक पार्टी की उम्मिदबारी हासिल की थी 2011 में आजी के दिन अलकाइदा का वरिष्ट कमांडर इलियास कस्मीरी बजीरिस्तान के कवाईली इलाके में अमेरिकी ड्रोन हमले में मारा गया था आज के इतियास में बस इतना ही कल का इतियास लेकर पुना आजीर होंगे नमस्कार